भारत एक ऐसा देश जो अपने रहस्यों और माया के वजह से अक्सर चर्चा में रहता है, और ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर रहस्यों की बात हो रही हो तो अघोरियों के बिना इसकी बात नहीं हो सकती। नमस्कार दर्शकों, मैं इप्सिता असवाल स्वागत करती हूँ आप सभी का आज की हमारी खास वीडियो में। अब तक आपको पता लग गया होगा कि आज हम अघोरियों की रहस्यमय दुनिया के बारे में बात करने जा रहे हैं। आपने अगर किसी अघोरी को अपने सामने देखा होगा तो कहीं ना कहीं आपके मन में अनेक प्रकार के सवाल जरूर आते होंगे और उनके पहनावे, रहने के ढंग संग को देखकर कहीं ना कहीं उनकी रहस्यमयी दुनिया को जानने में रुचि जरूर हुई होगी। आज इस वीडियो में मैं आपको अघोरियों के जीवन का एक दृश्य दिखाने जा रही हूँ और उनके जीवन से जुड़ी तमाम बातों को भी आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की खास वीडियो। अघोरी साधु भगवान शिव के परम भक्त होते हैं। ये अपने अद्भुत शारीरिक आवरण और कठोर तप Sadhna के लिए जाने जाते हैं। इनमें आम इंसानों से कई ज्यादा ताकत होती है। ये वैसे तो ज्यादातर नग्न रहते हैं और अपने पूरे शरीर में इंसानी शवों की भस्म लगाते हैं, जो कि काफी हैरान करने वाली बात है, लेकिन वही इनको सबसे अलग और रहस्यमयी बनाती है। अघोरी तीन प्रकार के गुप्त Sadhna करते हैं, जिन्हें शिव Sadhna, शमशान Sadhna और शव Sadhna जैसे नामों से भी जाना जाता है और इनकी Sadhna का भी एक अलग ही रहस्य होता है। अघोरी शमशान घाट में अपनी Sadhna करते हैं। ये बहुत ही विचित्र बात है कि जहां मृत्यु के बाद शव को जलाया जाता है, वहीं अघोरी Sadhna करते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि इनकी Sadhna इतनी पक्की होती है कि शमशान में Sadhna करने से इनको अनेक प्रकार की शक्ति मिलती है। अघोरी के बारे में एक और विचित्र बात है जो हम आपको बताते हैं कि ये गाय का मांस के अलावा सभी जीवों को खाते हैं। जी हाँ, ये अपने जीवन में कुछ भी खा सकते हैं, यहाँ तक कि ये इंसान को भी खा जाते हैं। ये शिव और माँ काली के भक्त होते हैं और उन्हीं की Sadhna भी करते हैं। वैसे तो अगर अघोरी आपके सामने आ जाए तो आप डर जरूर जाएंगे, लेकिन आपको बता दें कि अघोरी अन्य सन्यासियों की तरह ही विनम्र भाव के होते हैं। और इतना ही नहीं, अगर अघोरी आपसे प्रसन्न हो जाए या उनको आप अच्छे लगने लगे तो वो आपको अपनी सिद्धि के शुभ फल देने में बिल्कुल भी हिचकिचाते नहीं हैं और वो अपनी तंत्र विद्या को भी आपको सिखाने को राजी हो जाते हैं। इनकी वाणी थोड़ी रूखी जरूर होती है, लेकिन इनके आशीर्वाद से आपके जीवन में अनेक प्रकार की खुशहाली आ सकती है।
आइए अब आपको बताते हैं कि इनकी Sadhna से जुड़े कुछ रहस्य के बारे में। अघोरियों की Sadhna बाकी साधुओं से अलग होती है। जैसा कि हमने आपको शुरुआत में बताया कि अघोरी शमशान घाट में अपनी Sadhna करते हैं और इतना ही नहीं, ये शव के ऊपर पैर रखकर भी अपनी Sadhna करते हैं। इस Sadhna का मूल यही है कि जब माता पार्वती के काली रूप ने भगवान शिव की छाती पर पैर रखा था, इसे आमतौर पर शिव Sadhna कहा जाता है। Sadhna के अलावा अघोरियों की कुछ और ऐसी बातें हैं जो आपको आश्चर्यचकित कर देंगी। सबसे पहले तो जैसा हमने आपको बताया कि अघोरी कच्चा मांस खाते हैं। कहते हैं कि अघोरियों ने खुद इस बात को माना है कि वे शमशान में रहते हैं और अध जले शवों को निकाल कर उसका मांस खाते हैं। हालांकि ये बात जो है आम लोगों को अजीब लगेगी, लेकिन इसके पीछे माना जाता है कि ऐसा करने से अघोरियों की तंत्र क्रिया की शक्ति मिलती है और वो और भी ज्यादा प्रबल होते हैं। अघोरी शिव और शव उपासक होते हैं। शिव के पांच रूपों में एक अघोर भी होता है। अघोरी भी शिव जी के उपासक होते हैं और शिव Sadhna में लीन होते हैं। इसके साथ ही ये शव के पास बैठकर भी Sadhna करते हैं, क्योंकि ये शव को शिव प्राप्ति का मार्ग कहते हैं। ये अपनी Sadhna में शव के मांस और मदिरा के भोग लगाते हैं। अघोरी शव के साथ शारीरिक संबंध बनाते हैं। शव के साथ अघोरी बाबाओं के शारीरिक संबंध बनाने की प्रचलित धारणा है और खुद अघोरी भी इस बात को स्वीकार करते हैं। इसे वो शिव और शक्ति की उपासना का तरीका मानते हैं। उनका मानना है कि यदि शव के साथ शारीरिक क्रिया के दौरान भी मन ईश्वर की भक्ति में लगा रहे तो ये Sadhna का सबसे ऊंचा स्तर होता है। ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते हैं अघोरी। अन्य साधु संत जहां ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, वहीं अघोरी ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते। केवल शव ही नहीं बल्कि जीवितों के साथ भी अघोरी संबंध बनाते हैं। ये शरीर पर राख लपेटकर और ढोल नगाड़ों के बीच शारीरिक संबंध बनाते हैं। इतना ही नहीं, जब महिला का मासिक चल रहा होता है तब ये खास तौर से शारीरिक संबंध बनाते हैं। ये क्रिया भी Sadhna का ही अंग माना जाता है। माना जाता है कि इससे अघोरियों को शक्ति मिलती है। अघोरी नरमुंड धारण करते हैं। अघोरी अपने पास हमेशा नरमुंड यानी इंसानी खोपड़ी को रखते हैं। इसे कपालिका भी कहा जाता है। शिव के अनुयायी होने के कारण अघोरी नरमुंड रखते हैं और इसका प्रयोग वो अपने भोजन पात्र के रूप में करते हैं।
इसके पीछे ये मान्यता है कि एक बार शिवजी ने ब्रह्मा जी का सिर काट दिया था और उनके सिर को लेकर पूरे ब्रह्मांड के चक्कर लगाए। तो दर्शकों, अघोरियों की रहस्यमयी दुनिया के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। इसी के साथ साथ अब वक्त हो गया है आप सभी लोगों से विदा लेने का। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।